आज हम बनाएंगे एक मज़िदार रेसिपी अपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें चैनल पे पहली बार है सब्सक्राइब का बटन जरूर दबाए और लाल कलर का बटन ने उसे थपकी दे विहार से अब अब अप्सक्राइब करना बूले तो चली ही से शरू करते हैं आज तो और यहां पर पच्ष फोर्ण ली आए आधा चमच और यहां पर जीरा का कोई तो मैंने जीरा ने डाला है तूरी मैंने आ पे कच्छी मुंफ़ली लिए इसने भी डाल लेना इसके अंदर और अच् यानि पीनट है यह क्रैक होने लगा है तो मैं यहां पे एक कटा हुआ प्याज जाल दूंगी मिडियम साइज का कुछ घरी मिर्चे और लैसन अध्रकोय की साथ कूट लिया था तो इसे भी डाल देंगे हम तो अच्छे से इने भून लेना है तो प्रेंस हमारे प्याज और मि यहां पर कोई भी गरम असाला एड़ कर सकते हैं थोटी चमस मैंने इसमें हर्दी एड़ किया है और इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेना है यह रहिए फ्रेंस मैंने आप लिया है पाव किलो आलू जिससे अच्छे से मैश कर लिया है मैशर से और एक कटोरी मैंने यहां पे अच्छे से फोड लिया है इसे भी मतलब मैंने हातों से मिक्स कर लिया है यह देखिए तो यहां पे मैंने पोहा लिया है आप यहां पे ब्रेट क्रम्स का भी इस्तमाल कर सकते हैं पोहे के जगा पे टोस्ट भी डाल सकते हैं या फिर आरा रोट डाल सकते हैं और यहां पे म अब करें लिए कुटिरी काली मिर्च पाउडर इसे भी डाल देना है अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है और अच्छे से चलाते हुए मिक्स कर लेना है मिक्स कर लिया है तो चलिए अब इनके बना लेते हैं कटलेट कमारी में अब अपने मन चाही कर लें अच्छा लगता है कि इस तरह से इसे बना लेना है और छूटे छोटे चोटे can be यहां पर हमारे कुछ कटलेट बनके रेडी हो गए है तो मैंने यहां पर लिया है तीन चमच मैदा अब यहां पर आरारोट भी ले सकते हैं तो इसमें डालना है पानी इसका गोल बनाएंगे हम और मैंने यहां पर थोड़ा सा नमगा कि रेडी है यह देखिटे आर सीमे लिए दोल यहां से टली उपर अब इसका अन्दार डिप करना है अच़े से पूरा अच्छ? इसके ऊपर कोड कर देना है और मैंने बनाए स्मरे आज से मैं फोड लिए है को यह देखिए ऐस्मी बत कर सकते हैं आप जिका भी इस्तमाल कर सकते हैं, मतलब आपके पास जो इंग्रीडेंट अवलेबल हो आप वो इस्तमाल सकते हैं, और इस तरह से हमें को जाड लेना है, प्रिंस इस तरह से कटलेट हमारा बना लेना है, ये रेखिए, अच्छे से कोट हो गया है, इसे में रख दे रहीं साइड तो इसी तरह से हमें दूसरा वाला भी लेना है, और सेम्स प्रोसेस से इसे भी लीप कर देना है, सेमाही से, बहुत ही डिलिशेस लगता है कटलेट, हमारा वेज कटलेट, ये देखिए, इसी तरह से करना है, जाड लेना है, कट्लेट रेडी हो गया है तो चलिए इन्हीं फ्राय करते हैं ने तेल गरम दिया था तो एक इसमें टीप कर दे रही हुआ यह रेखिये इसे मेडियम फ्लेम पे हम फ्राय कर लेंगे फ्रेंज पहले मैंने गरम होने के लिए रखाता तेन आज पे अब मैंने आज को धीमा कर दिया है पलट लेना है अच्छे से एके ये देखे कितने मस्त फ्राय हो रहे हैं कटले और इसे बनाना बहुत ही आसान है अब इसे एक बार रूट राइकर बहुत ही कम समय में बनता है अठाने में बहुत है दिलिशेस लगता है देखें फ्रेंज कितना प्यारा कलर आया हमारे कटलेट पे तो ये अच्छे से फ्राय हो गए हैं ये देखें कितना प्यारा प्यारा लग रहा है इने तो खाने का मनी नहीं हो रहा है लेकिन अब इसे खा जाएंगे और आप लोग इस भी एक बार जरूर ट्राय करें तो मस्त है ये तो दोस्तों ये रेखिए हमारा सेकंड बैच भी अच्छे से फ्राय हो गया है तो इसे भी हम निकान लेते हैं तो ये देखें ये कितना सुपर टेस्टी सुपर लाजवाब लग रहा है एकदम खतरनाग तो इसका में तेल जाड ले रही ता और ये रेखिए तो इसे गर्मा गरमंस सब करेंगे और इसके लिए बनाएंगे दमाकेदार अभी चटनी तो लग रहा है ना ये टैम्टिंग देखते ही मू और कुझे काते हां में अभी रेली ठाहिते हैं मुडार हम नमक डालेंगे मुड़क लेके पैस्टी बनाएंगे बूदं काटलेट भी रेडी एकदम गर्मा गरम और हमारी चटनी भी रेडि है तो इस चटनी के अंदर टीप करना है और अब गर्मा गरम dysleust कर में नहीं करत झाल झाल